Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे साइन Of Breast Cancer. तो ब्रेस्ट कैंसर के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो कुछ साइन एंड सिम्टम हम इसमें डिस्कस करेंगे। जो साइन एंड सिम्टम अगर किसी भी महिला, किसी भी वुमन को अपनी ब्रेस्ट में फील होता है तो इसका मतलब कि उनको ब्रेस्ट कैंसर जो है वो हो सकता है। तो कौन-कौन से साइन होते हैं ब्रेस्ट कैंसर के? तो सबसे पहले हम एक चीज़ यहाँ पर नोट करते हैं कि any of the following irregularity you notice in your breast should be investigated by your doctor straight away. यानी कि अगर कुछ भी, अ, इरेगुलरिटी जो है फील होती है, यानी कि जो नॉर्मल नहीं फील होता है ब्रेस्ट के अंदर किसी भी महिला को, तो उसे इमीडिएटली बिना किसी हिचकिचाहट के अपने डॉक्टर से इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। तो अब हम देख लेते हैं क्या-क्या साइन जो है वो नॉर्मल साइन, अ, जो है नहीं दिखा रहा है, या फिर कुछ भी चेंजेस हो रही हैं ब्रेस्ट में, या फिर ये जो हम साइन डिस्कस कर रहे हैं अगर इनमें से कोई भी साइन, अ, किसी महिला को अपने ब्रेस्ट में फील होता है तो इसका मतलब है कि उनको ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है। तो सबसे पहले साइन हम देखते हैं इसमें nipple becoming irregular in shape and sinking into the breast, यानी कि जो निप्पल होगी, ब्रेस्ट की जो निप्पल होती है वो उसकी शेप जो होगी वो इरेगुलर शेप हो जाएगी एंड वो, अ, ब्रेस्ट के अ, जो है बिल्कुल सिंकिंग यानी कि ब्रेस्ट के अंदर चली जाती है, यानी कि वो अंदर धंस जाती है और उसकी जो शेप है वो बिल्कुल ही इरेगुलर, यानी कि जो नॉर्मल राउंड शेप होनी चाहिए वो शेप नहीं रहती है। तो सबसे पहले इसका साइन होगा कि उसकी निप्पल में चेंजेस हो जाएंगी और वो, अ, जो है इनसाइड जो ब्रेस्ट की बिल्कुल अंदर की तरफ चली जाती है। उसके बाद सेकंड साइन होगा unusual discharge from one or both nipple, यानी कि ब्रेस्ट में से निप्पल से, अ, अनयूजुअल डिस्चार्ज होता है, यानी कि नॉर्मली जो है महिला के ब्रेस्ट से, अ, जो, अ, महिलाएं अपने बच्चों को दूध नहीं पि-, जो पिला रही हैं उन, उनकी ब्रेस्ट से तो क्या है मिल्क का डिस्चार्ज होगा, लेकिन अगर वो अपने, अ, कोई भी ब्रेस्ट फीडिंग नहीं है तो अगर उनके, अ, ब्रेस्ट से किसी भी तरह कोई डिस्चार्ज हो रहा है, चाहे वो वाइट डिस्चार्ज हो या फिर रेड डिस्चार्ज हो, यानी कि अगर ब्रेस्ट से ब्लड आ रहा हो या किसी भी तरह का अनयूजुअल डिस्चार्ज हो रहा है, अगर एक ब्रेस्ट से हो रहा है या फिर दोनों ब्रेस्ट से हो रहा है तो उसको भी इमीडिएटली चेक कराना चाहिए। उसके बाद आता है इसमें थर्ड साइन है इसमें constant pain in the armpit और वन पार्ट ऑफ ब्रेस्ट, यानी कि अगर कैंसर है महिला को तो क्या होगा, अगर ब्रेस्ट कैंसर, अ, अगर उन्हें फील होता है या फिर अगर ये उन्हें साइन दिखता है अपनी ब्रेस्ट में, यानी कि उनकी आर्म पिट में, यानी कि जो शोल्डर के नीचे होता है, अंडर आर्म होते हैं, वहाँ पर साइड में क्या है ब्रेस्ट के बिल्कुल साथ में साइड में क्या होगा पेन होना शुरू हो जाता है और, अ, ब्रेस्ट के एक पार्ट में जो है वहाँ पर पेन होना शुरू हो जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट साइन है a change in the colour of the breast, the breast may look red and inflamed, यानी कि ब्रेस्ट का जो कलर होता है, जो नॉर्मल स्किन का कलर है, या फिर एक ब्रेस्ट या दोनों ब्रेस्ट में आपको डिफरेंस दिख रहा है, एक ब्रेस्ट का कलर चेंज है और दूसरी का नहीं है, या फिर दोनों ही सेम कलर में होनी चाहिए, जो कि स्किन का कलर, पूरी स्किन का जो कलर होता है उसी स्किन का जो है ब्रेस्ट का कलर भी होना चाहिए। अगर कोई भी चेंज दिखता है, कलर में चेंज आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि वो कैंसर का साइन हो सकता है। या तो क्या है वो रेड हो सकता है अगर ब्रेस्ट जो है रेड कलर में दिख रही है, या फिर इन्फ्लेम्ड हो रही है, यानी कि ब्रेस्ट में किसी तरह की कोई सूजन आ रही है, तो ये ब्रेस्ट कैंसर का साइन दिखा रही है। उसके बाद आता है नेक्स्ट आता है a puckering of the skin of the breast. Puckering of the skin of the breast यानी कि ब्रेस्ट के ऊपर जो है किसी तरह की कोई पकरिंग जो है वो फील हो रही है। पकरिंग क्या होता है कि जैसे जैसे कि कोई पिंपल होता है वो पक जाता है या फिर उसके अंदर पस पड़ जाती है, या इस तरह का कोई साइन जो है अगर वो ब्रेस्ट के ऊपर दिखाई दे रहा है। उसके बाद आता है इसमें क्रस्ट एंड फ्लेकी स्किन और रैश अराउंड द निप्पल. किसी भी तरह की कोई सूजन हो रही है या फिर रैशेज़ हो रहे हैं या फिर कोई जो है एक तरह की जो नोट्स बन जाते हैं, ये चीज़ें अगर ब्रेस्ट में दिख रही हैं तो ये भी एक साइन होता है ब्रेस्ट कैंसर का। उसके बाद आता है इसमें चेंज इन द शेप और साइज़ इन वन और बोथ ब्रेस्ट, यानी कि इसमें क्या होगा कि अगर ब्रेस्ट के साइज़ में चेंजेस आ रहे हैं, यानी कि दोनों ब्रेस्ट के साइज़ जो है वो डिफरेंट हो रहे हैं, या तो एक का चेंज होगा या फिर दोनों का चेंज हो रहा है, तो इससे जो है पता लगाया जा सकता है। आपको अपने ब्रेस्ट देख करके पता चल जाएगा कि उसमें क्या है, साइज़ में कोई चेंज तो नहीं हो रहा है, तो इससे भी एक साइन का पता लगाया जा सकता है। उसके बाद आता है इसमें an unusual increase in the size of breast. तो जैसे कि हमने प्रीवियस वाला हमने पढ़ा है पॉइंट कि अगर जो ब्रेस्ट का साइज़ चेंज हो रहा है तो अगर साइज़ चेंज होना या फिर ब्रेस्ट का इंक्रीज़ हो जाना, यानी कि मान लीजिए कि अगर एक ब्रेस्ट में कैंसर जो है डेवलप हो रहा है तो उसका साइज़ क्या होगा, वो बढ़ जाएगा साइज़, यानी कि वो साइज़ में ब्रेस्ट जो है वो बड़ी हो जाएगी। तो इंक्रीज़ ऑफ द साइज़ भी एक क्या है, साइन दिखा रहा है ब्रेस्ट कैंसर का। तो ये थे कुछ साइन जो ब्रेस्ट कैंसर के साइन हैं। तो जो है नॉर्मल जो ब्रेस्ट कैंसर होना चाहिए और क्या-क्या इसमें साइन आपको डिफरेंस पता चल गए हैं कि अगर अगर आप अपना ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करते हैं तो आपको ये साइन जो है वो अपने ब्रेस्ट में नहीं दिखने चाहिए। तो क्या-क्या थे एक बार फिर से हम इसको रीड आउट कर लेते हैं। सबसे पहले क्या होगा, जो निप्पल है उसका शेप जो है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है, यानी कि सिंकिंग हो जाएगी ब्रेस्ट की तरफ जो वो सिंक हो जाएगा और किसी भी तरह का कोई डिस्चार्ज नहीं होना चाहिए ब्रेस्ट से।
और अगर किसी महिला को आर्म पिट में या फिर ब्रेस्ट के वन साइड में पेन है तो ये कैंसर का साइन है। और ब्रेस्ट का कलर अगर चेंज हो रहा है, रेड हो रहा है या फिर किसी तरह की कोई सूजन हो रही है तो ये भी एक साइन है ब्रेस्ट कैंसर का। और अगर ब्रेस्ट पर किसी तरह की कोई पिकरिंग हो रही है या फिर ब्रेस्ट की स्किन में चेंजेस हो रही हैं और उसके बाद आता है इसमें कोई ब्रेस्ट पर किसी तरह कोई रैशेज़ हो या फिर निप्पल पर कोई रैशेज़ हो रहे हो या फिर किसी तरह का कोई नोट्स बन रहे हो या कोई गांठ बन रही हो तो ये भी साइन होता है ब्रेस्ट कैंसर का। और ब्रेस्ट के साइज़ में चेंज हो जाना, यानी कि दोनों ब्रेस्ट के साइज़ कंपेयर करेंगे तो साइज़ जो है वो चेंज मिलता है, या फिर ब्रेस्ट के साइज़ का इंक्रीज़ हो जाना, ये भी क्या है, साइन है सारे ब्रेस्ट कैंसर के। तो अगर किसी भी महिला को इनमें से कोई भी साइन अगर उन्हें अपने ब्रेस्ट में फ़ील होता है तो उन्हें इमीडिएट अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, डॉक्टर से चेकअप कराना चाहिए। तो ये थे कुछ important sign of breast cancer. तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.